नमस्कार, सीक्रिट मिस्ट्रीज में आपका सुआगत है हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकोन को जरूर दबाए ताकि हमारी नही आने वाली वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें हनुमान चालीसा के साथ करेंगे सुन्दर कांड का पाट तो मिलेगा ज्यादा लाब जाने कौन सा समय रहेगा उचित जरूर देखें भक्तो द्वारा हनुमान जी को प्रसंद करने के लिए ज्यादा तर हनुमान चालीसा का पाट किया जाता है हनुमान चालीसा बड़े बुडों से लेकर बच्चों तक को जल्दी याद हो जाता है लेकिन हनुमान चालीसा के अलावा यदि आप सुन्दरकांड का पाट के लाप जान लेंगे तो उसे रोजाना करना पसंद करेंगे हिंदु धर्म की प्रसिद्ध मान्यता के अनुसार सुन्दरकांड का पाट करने वाले भक्त की मनोकामना जल्द पूर्ण हो जाती है सुन्दरकांड आध्याय गोस्वामी तुलसीदास द्वारा लिखी गई रामचरित मानस के साथ आध्यायों में से पाँचवा आध्याय है रामचरित मानस के सभी आध्याय भगवान की भक्ती के लिए है लेकिन सुन्दरकांड का महत्व अधिक बताया गया है सुन्दरकांट पाट का महत्व जहां एक और पूर्ण रामचरित मानस में भगवान के गुणों को दर्शाया है उनकी महिमा बताई गई है लेकिन दूसरी और रामचरित मानस के सुन्दरकांट पाट की कथा सबसे अलग है इसमें भगवान राम के गुणों की नहीं बलकि उनके भक्त के गुणों और उसके विजय की बात बताए गई है हनुमान पाट के लाब सुन्दर कांट का पाट करने वाले भक्त को हनुमान जी बल प्रदान करते हैं उसके आसपास भी नकारात्मक शक्ती भटक नहीं सकती इस तरह की शक्ती प्राप करता है वह भक्त यह भी माना जाता है कि जब भक्त का आत्मविश्वास कम हो जाए या जीवन में कोई काम न बन रहा हो तो सुन्दरकांड का पाट करने से सबी काम अपने आप ही बनने लगत सुन्दरकांड का पाट भक्त के आत्मविश्वास और इच्छा शक्ती को बढ़ाता है सुन्दरकांड पाट का अर्थ इस पाट की एक-एक पंक्ती और उससे जुड़ा अर्थ भक्त को जीवन में कभी ना हार मानने की सीथ प्रदान करता है मनों विज्यानिकों के अनुस किसी बड़ी परिक्षा में सफल होना हो तो परिक्षा से पहले सुन्दरकांड का पाट अवश्य करना चाहिए यदी संब्बव हो तो विद्ध्यार्थियों को सुन्दरकांड का पाट करना चाहिए यहाँ पाट उनके भीतर आतमविश्वास को जगाएगा और उन्हें सफलता के लिए सूत्र भी बताए गए है सफल जीवन के मंत्र यह सूत्र यदि व्यक्ति अपने जीवन पर अमल कर ले तो उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता इसलिए यह राय दी जाती है कि यदि रामचरित मानस का पूर्ण पार्ट कोई ना कर पाए तो कम से कम सुंदर क का पार्ट ऐसी मान्यता है कि हनुमान जी से जुड़ा कोई भी मंत्र या पार्ट अन्य किसी भी मंत्र से अधिक शक्तिशाली होता है हनुमान जी अपने भक्तों को उनकी उपासना के फल में बल और शक्ति प्रदान करते हैं अब देखिए किस समय करे सुंदर कांड का पार जोटिश के नजरिये से यदी देखा जाय तो यह पाट घर के सभी सदस्यों के ऊपर मंढरा रहे, अशुब्ग participle से छुटकारा दिलाता है। यदी सवय यह पाट ना कर सके, तो कम से कम घर के सभी सदस्यों को यह पाट सुनाना जरूरी है। अशुब ग्रहों का दोश दूर करने में लापकारी है सुन्दर कान का पाठ जै श्री राम जै हनुमान तो उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई और प्लीज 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 इस वीडियो को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर कीजेगा ताकि आने वाली नई वीडियो को भी आप इंजय कर पाए तैंक यू बेरी मच, गुडबाई